Welcome to अपनी रसोई, मैं संगीता। आज मैं वेजिटेबल उत्पम बनाने जा रही हूँ, जो काफ़ी ही पौष्टिक, स्वादिष्ट और बच्चे बड़ों को पसंद आने वाली recipe है। चले, चलिए इसके बनाते हैं। सबसे पहले एक बड़े से बॉल में एक कटोरी सूजी डालेंगे। उसी में हम एक कटोरी चावल के आटे डालेंगे और दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ताज़ी दही को को डालेंगे। हम इसमें पाँच टीस्पून ताज़ी दही डाल रहे हैं। आप बड़े वाले चम्मच से अगर डालेंगे तो दो बड़े वाले चम्मच से डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम थोड़ी थोड़ी पानी डाल के, हमें नॉर्मल पानी ही लेनी है। हम नॉर्मल पानी डालेंगे और इसे मिक्स करते हुए चलाएँगे। हमें इसमें गुठली वगैरह नहीं पड़ने देने हैं, लम्स नहीं पड़ने देने हैं, इसलिए हम इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालकर चलाते हुए फेंटेंगे। इसे अच्छी तरह से हमें फेंटना है। हम पानी थोड़ी थोड़ी डालेंगे और चलाते हुए इसे फेंटते जाएँगे। थोड़ी सी स्टार्टिंग में मुश्किल होगी, लेकिन फिर आसानी से ये जब बैटर थोड़े हल्के होंगे तो आसानी से ये मिलने लगेंगे, फेंटाने लगेंगे। देखिए अब ये स्पून तेज़ी से चलने लगे हैं। अभी भी बैटर गाढ़ा है, इसलिए हम इसमें थोड़ी सी पानी और डालेंगे। देखिए ये पूरे पानी डाल देंगे। हम इतने बैटर में जिस कटोरी से हम सूजी लिए थे उसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी डाले हैं और इसे हमें तब तक फेंटना है जब तक ये बिल्कुल स्मूथ घोल तैयार ना हो जाए, लम्स वगैरह सब हट जाए और बढ़िया सा घोल तैयार हो गया है। देखिए अब हम इसे ढक के एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे हो चुके हैं। देखिए बैटर काफ़ी फूल भी चुके हैं और हल्के भी हो गए हैं। इस तरह के जब बैटर बन जाए तब हम इसके उत्पम बनाएंगे। चलिए इसमें लगने वाली सामग्री देख लेते हैं। अब इसके अंदर हम सबसे पहले हाफ एक चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल लाल मिर्च पाउडर, एक डेढ़ चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप स्वादानुसार ही डालें और इन सभी सामग्री को अच्छे से फेंट लेंगे।
अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए सामग्री मिक्स हो चुके हैं। अब हम वेजिटेबल्स को मिक्स कर लेते हैं। ये चॉप किए हुए टमाटर हैं। एक टमाटर को हम अच्छे से धो के चॉप कर लिए हैं। इसमें दो गाजर को अच्छे से छील के चॉप कर लिए हैं। एक शिमले मिर्च को चॉप कर लिए हैं। एक प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिए हैं और दो हरी मिर्च इसमें चॉप करके डाल दिए हैं। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। देखिए, उसके बाद एक चौथाई चम्मच मरीच पाउडर डालेंगे और एक चम्मच हम नमक डालेंगे। नमक हम बैटर में भी डाले हैं, इसलिए हम नमक स्वादानुसार ही डालेंगे। अब हम एक चम्मच बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और सभी सामग्री को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं जो आपकी मर्ज़ी हो, लेकिन इस वेजिटेबल से ज़्यादा टेस्टी होते हैं। अब तवा गर्म करें, उसमें एक चम्मच तेल डालने के बाद उसे ब्रश से फैला लेंगे। देखिए इस प्रकार अब तवा गर्म हो चुके हैं। हमें नॉर्मल टेम्परेचर पे तवा गर्म चाहिए, बिल्कुल हाई नहीं, फ्लेम मीडियम ही रहेगा। और बीचों बीच तवा के हम बैटर डालेंगे इस प्रकार से और बैटर डाल के हल्के हाथों से फैला लेंगे। हमें बिल्कुल मोटी ही उत्पम बनानी है, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। देखिए इस तरह से हम इसे गोल कर लेंगे स्पून को दबाकर। अब हम इसी स्टेज में झटपट इस पर सब्जी डाल देंगे। अगर यहाँ पर थोड़ी सावधानी नहीं रखी गई तो सब्जी हमारी इस पर चिपकेगी नहीं, इसलिए हम इसमें यहाँ पर बिल्कुल झटपट इस पर सब्जी डालेंगे और स्पून से हल्के हाथों से दबाते हुए सब्जी को इसमें सेट कर देंगे। देखिए अब ये किनारी छोड़ रही है, अब हम इसे पलट लेंगे। देखिए वाह, कितना टेस्टी बना है, कितना अच्छा एकदम पक चुका है, दोनों तरफ से पक गए हैं। अब हम इस पर थोड़ी सी चीज़ को ग्रेट करके डाल देंगे। बच्चों को चीज़ काफ़ी पसंद होती है और पौष्टिक भी होती है, देखने में भी इसका लुक अच्छा लगता है, इसलिए हम इस पर थोड़ी सी चीज़ ग्रेट कर लिए हैं। काफ़ी यम्मी बनी है, वाह, देखने में भी बहुत खूबसूरत। अब एक ट्रांसफ़र कर लिए प्लेट में, सर्विंग प्लेट में डाल लिए हैं और इसे गर्मा गर्म चटनी के साथ परोसें। इतने बैटर से चार चार उत्पम बने हैं।